अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, बहुत सारे भाई लोग का कमेंट आता है और वो लोग मुझे कॉल करके भी पूछता है कि सर हम जब ड्रम को निकालने जाते हैं तो क्या होता है, ड्रम इतना टाइट होने के वजह से ड्रम टूट जाता है या तो ड्रम पुलर टूट जाता है। तो उसको इजीली हम किस तरह से निकाल सकते हैं ताकि ड्रम भी ना टूटे और ड्रम पुलर का भी कुछ ना हो। तो आज खास करके वही दिखाएंगे एक छोटा सा video में कि आप इजीली आप किस तरह से निकाल सकते हो ड्रम को भी, और उसमें आपका ड्रम भी नहीं टूटेगा और ड्रम पुलर भी नहीं टूटेगा। तो उसके लिए चाहिए हमको देखिए एक छोटा सा जो फ्रंट साइड का जो एक्सेल होता है वो आप यहाँ पे दूसरा कुछ यूज़ कर सकते हो। तो इसको देखिए मैं रियर एक्सेल पे रख के इस तरह से थोड़ा मार रहा हूँ। आपको ध्यान रखना है कि थ्रेड में जाके ना लगे, अगर थ्रेड ख़राब हो जाता है तो आप, आपका यहाँ पे नट जो है बोल्ट वो नहीं लगेगा। आपको इस तरह से पाँच से दस बार मार लेना है थोड़ा, ताकि आपका जो ड्रम है वो थोड़ा लूज़ हो जाए। अब इसके बाद हमको जो ड्रम पुलर है वो लगाना है, तो ये ड्रम इजीली इजीली निकल जाएगा। कभी कभी क्या होता है ड्रम बहुत दिन से खोलता नहीं और बहुत टाइट हो जाता है, तो उसको निकालने में बहुत दिक्कत आ जाता है। तो हम इस टेक्निक का यूज़ करते हैं ताकि ड्रम का भी कुछ नुकसान ना हो और हमारा ड्रम पुलर भी बचा रहे। और एक बात, यूट्यूब की तरफ से मुझे thanks button मिल चुका है। अगर आप लोग को मेरे वीडियो अच्छा लगता है और आप लोग मुझे thanks then भेजना चाहते हो तो मेरे जो सब्सक्राइबर के बाजू में कमेंट लाइक का बटन है उसके बाजू में ही thanks button मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप मुझे thanks भेज सकते हो अगर आप लोगों को मेरे वीडियो अच्छा लगता होगा तो। तो देखिए यहाँ पे मैं चारों नाट को लगा दे रहा हूँ। अभी दो नाट लगाओगे तभी भी चलेगा, लेकिन चारों नाट लगाना बोले तो सबसे अच्छा है। दो नाट अगर लगाते हो तो थोड़ा टेढ़ा होके ड्रम टूट सकता है। तो देखिए हाथ से थोड़ा देखा तो बहुत टाइट है, यहाँ पे मैं हाथ से नहीं, यहाँ पे भी थोड़ा सा हथौड़ा यूज़ करेंगे तो ये थोड़ा छोटा हो रहा है। ये ड्रम बोले तो पुलार को थोड़ा रोकने के लिए लगा रहा था। तो इसमें चारों नाट को लगा लोगे तो क्या होगा, जो ड्रम है वो भी नहीं टूटने का चांस रहेगा और ड्रम पुलार भी सही रहेगा। तो देखिए यहाँ पे एक रॉड डाल दिया मैं अंदर, अब थोड़ा यहाँ पे ठोक रहा हूँ। अगर हाथ से निकल जाता है तो ठीक है, नहीं तो इस तरह से थोड़ा हथौड़े से ठोक लोगे तो ईजिली निकल जाएगा। देखिए निकल गया। अब इसको सिंपल खाली घुमा के निकाल दीजिए। ये ट्रिक इसलिए मैं दिखा रहा हूँ ताकि बहुत सारे भाई लोग क्या करते हैं, निकालने के टाइम जो नया नया भाई लोग है वो लोग ड्रम टूट दे तोड़ देते हैं, तो इसलिए मैं निकाल ऐसा निकाल के बता रहा हूँ आप लोगों को। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो घंटे का बटन है उसको भी ओके कर दीजिए ताकि मैं नया वीडियो जब भी अपलोड करूँ सबसे पहले आपको मिल सके। और मेरा एक दूसरा चैनल है N H Khan electronics बोल के, अगर वो वाला इलेक्ट्रॉनिक्स का काम आप लोगों को अच्छा लगता होगा तो वो वाला चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख सकते हो। Thanks for watch.